बृहस्पति सूर्य से पांचवां ग्रह है और हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। यह एक गैस विशाल है और मुख्य रूप से hydrogen और helium से बना है, अन्य तत्वों की थोड़ी मात्रा के साथ। बृहस्पति हमारे सौर मंडल की सबसे आकर्षक वस्तुओं में से एक है और इसने सदियों से खगोलविदों और अंतरिक्ष उत्साही लोगों की कल्पना पर कब्जा किया है। इस वीडियो में हम बृहस्पति की कई विशेषताओं का पता लगाएंगे, जिसमें इसकी रचना, वातावरण, चंद्रमा, वलय और अन्वेषण का इतिहास शामिल है। संगठन बृहस्पति की संरचना मुख्य रूप से hydrogen और helium है, जो आयतन के हिसाब से इसके वायुमंडल का निन्यानवे प्रतिशत से अधिक हिस्सा बनाते हैं। शेष एक प्रतिशत methane, ammonia और पानी सहित अन्य तत्वों से बना है। माना जाता है कि बृहस्पति का कोर चट्टान और धात्विक hydrogen से बना है। hydrogen का एक रूप जो उच्च दबाव और तापमान में मौजूद है। वायुमंडल बृहस्पति का वातावरण अविश्वसनीय रूप से गतिशील है और इसकी विशेषता बादलों और तूफानों के विशिष्ट बैंड हैं। बैंड ग्रह के तेजी से घूमने से बनते हैं, जिससे वातावरण पूर्व पश्चिम दिशाओं में बारी-बारी से प्रवाहित होता है। ये हवाएं 400 मील प्रति घंटे की गति तक पहुंच सकती हैं और ग्रह की सबसे प्रतिष्ठित विशेषता द ग्रेट रेड स्पॉट बनाने के लिए जिम्मेदार हैं। द ग्रेट रेड स्पॉट एक विशाल तूफान है जो कम से कम 350 वर्षों से बृहस्पति पर उग्र है और पृथ्वी के आकार से बड़ा है। माना जाता है कि यह तूफान बृहस्पति के वातावरण के चुंबकीय क्षेत्र के साथ संपर्क के कारण होता है और यह ग्रह पर सबसे प्रमुख विशेषताओं में से एक है। बृहस्पति का वातावरण कई छोटे तूफानों का भी घर है, जिनमें व्हाइट ओवल और ब्राउन ओवल शामिल हैं। ये तूफान कई वर्षों तक रह सकते हैं और समय के साथ आकार और आकार में बदल सकते हैं। चंद्रमा बृहस्पति के उन्यासी ज्ञात चंद्रमा हैं, जिनमें से सबसे बड़ा गेनीमेड है, जो बुध ग्रह से भी बड़ा है। अन्य उल्लेखनीय चंद्रमाओं में आयो, यूरोपा और कैलिस्टो शामिल हैं, जिनके बारे में माना जाता है कि उनमें तरल पानी के उपसतह महासागर हैं। आयो सौर मंडल में सबसे ज्वालामुखी रूप से सक्रिय पिंडों में से एक है और इसमें 400 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं। चंद्रमा की सतह सल्फर और सल्फर डाइऑक्साइड से ढकी हुई है, जो ज्वालामुखियों द्वारा उत्सर्जित होती हैं। माना जाता है कि यूरोपा में तरल पानी का एक उपसतह महासागर है जिसमें पृथ्वी पर पाए जाने वाले पानी की मात्रा का दोगुना से अधिक पानी हो सकता है। चंद्रमा की बर्फीली सतह फ्रैक्चर और लकीरों से ढकी हुई है, जो टेक्टोनिक गतिविधि के कारण माना जाता है। कैलिस्टो सौर मंडल में सबसे भारी क्रेटर वाली वस्तु है और माना जाता है कि इसमें तरल पानी का एक उपसतह महासागर है।
चंद्रमा की सतह गड्ढों से ढकी है, जिनमें से कुछ का व्यास 100 मील से अधिक है। रिंगो बृहस्पति में एक फीकी वलय प्रणाली है जिसे उन्नीस में वायेजर एक अंतरिक्ष यान द्वारा खोजा गया था। वलय प्रणाली चार मुख्य घटकों से बनी है। हेलो वलय, मुख्य वलय, अमलथिया गौसमा वलय और थेबे गौसमा वलय। हेलो वलय सबसे बड़ा है और छोटे, धूल के आकार के कणों से बना है, जिनके बारे में माना जाता है कि ये बृहस्पति के चंद्रमाओं से निकले हैं। मुख्य वलय बड़े कणों से बना है और माना जाता है कि इसका निर्माण बृहस्पति के चंद्रमाओं पर छोटे उल्कापिंडों के प्रभाव से हुआ है। अमलथिया गौसमर रिंग और थेबे गौसमर रिंग दोनों और भी छोटे कणों से बने हैं और माना जाता है कि ये छोटे चंद्रमाओं के एक दूसरे से टकराने से बनते हैं। अन्वेषण का इतिहास बृहस्पति प्राचीन काल से मनुष्यों के लिए जाना जाता है और उसी नाम के रोमन देवता के नाम पर रखा गया था। हालांकि सत्रहवीं शताब्दी में दूरबीन के आविष्कार तक वैज्ञानिक इस ग्रह का अधिक विस्तार से अध्ययन करने में सक्षम नहीं थे। 1610 में गैलीलियो गैलीली ने बृहस्पति के चार सबसे बड़े चंद्रमाओं की खोज की, जिन्हें अब गैलील के नाम से जाना जाता है।